सुशांत और रिया का जिस जो Audio clip आया है जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया छोटे हिस्सों के बारे में पूरा उसमें क्या क्या है आ, मैं आपको बताती हूँ। आज तक पे ये Audio clip आया है। 36 मिनट का Audio clip है। जिससे पता चलता है कि रिया सुशांत इंद्रजीत और फाइनेंशियल एडवाइजर्स की मीटिंग चल रही है जहाँ सुशांत <clears throat> Bollywood छोड़ने रिटायरमेंट के बारे में तमाम बातें कर रहे हैं और रिया और इंद्रजीत भी उसमें राय दे रहे हैं। आ, ये जनवरी का Audio clip है इसमें सुशांत और सब लोग मिलकर के बात कर रहे हैं। इसमें ट्रस्ट बनाने की बात कर रहे हैं। सुशांत अपने भविष्य को लेकर और बॉलीवुड को छोड़ने की बात कर रहे हैं साथ ही साथ अपने फ्यूचर प्लान्स की भी बात कर रहे हैं। रिटायरमेंट प्लान्स की बात कर रहे हैं। Audio clip में आ, ये लगता है कि सुशांत आगे की प्लानिंग क्या करना है? अगर बॉलीवुड में काम नहीं करना है तो पैसे कैसे इन्वेस्ट करने हैं ताकि मंथली उनकी इनकम बनी रहे इस बारे में प्लान करने का एक ये मीटिंग था। रिया सुशांत के पैसों को एफडी कराने का रिया ने आइडिया दिया कि पैसे को एफडी करा देना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि ये करते हैं श्रुति और मिरांडा भी है कोई एक और नया शख्स भी है। वो कहता है कि सुशांत का कार्ड मिलना चाहिए तो रिया कहती है कि सारे पैसों से एफडी करा लेते हैं, सुशांत का सारा पैसा एफडी में रख देंगे, सुशांत के कार्ड में 10 से 15 लाख से ज़्यादा नहीं होंगे। दूसरी बात, जो पैसा सुशांत के पास है जिससे सुशांत को ब्याज मिलता रहना चाहिए, उनकी जमा पूंजी सुरक्षित रहेगी और सुशांत के सिग्नेचर के बिना कोई एफडी तोड़वा नहीं सकता। ऐसा लगता है कि रिया ने ये ऑडियो जानबूझकर रिकॉर्ड किया था लीक करने के लिए ही। Anyways Mumbai Sushant audio clip में कह रहे हैं कि मैं इस शहर से निकलना चाहता हूँ। रिया कहती है पहले हम गोवा जाते हैं, एक दो महीने वहाँ रहेंगे, फिर हम फैसला करेंगे। ये अपने भविष्य को लेकर सोच रहे हैं। सुशांत कहते हैं रिटायरमेंट जैसी चीज़ों के लिए कैसे होगा ये, मैं हेल्प चाहता हूँ। रिया कहती है ये सारी चीज़ें पैसों के लिए हैं, जो पैसे इसके पास हैं उसका रिटर्न क्या मिलेगा। सुशांत कहते हैं कि मैं किसी नेचुरल जगह पे जाना चाहता हूँ। रिया कहती पावना या ऐसी जगह जहाँ मन को शांति मिले, हम एक या दो दिन पावना जाएंगे और वहाँ देखेंगे कि कैसा महसूस करते हैं। ज़्यादातर वक्त मैं इनके साथ रहूँगी, फिर हम इस घर से निकलने की बात करेंगे। सुशांत कहते हैं कि मुश्किल से ही मैं अपने कमरे से बाहर जाता हूँ, ये सब मेरी क्यूरियोसिटी है कि मैं अपने आप का ख्याल रखने के लिए, लेकिन फाइनेंशियली नहीं, क्योंकि मेरा दिमाग इस समय मैं कुछ और महसूस करता हूँ, अगले दिन मैं कुछ और महसूस करता हूँ। ये बात आई है सामने, आज तक ये कह रहा है, तो मैं समय ख़राब नहीं सक, कर सकता। वही रिया कहती है हम सबसे हम सबसे अच्छे लोग हैं, we are good people. जब सुशांत ये कहते हैं तो सुशांत कहते हैं मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये सब कैसे ख़त्म कर सकते हैं और पैसा बचा सकते हैं। सुशांत को पैसा बचाने की चिंता थी कि पैसे बहुत खर्च हो रहे हैं, मैं अपने दिमाग से लड़ रहा हूँ, ये बहुत मुश्किल वक्त है जो मैंने कभी नहीं देखा।
बुरे वक्त में ही प्राइवेट ट्रस्ट को बनाया जाता है। अब ये कौन सा प्राइवेट ट्रस्ट बनाने की बात हो रही है समझ में नहीं आ रहा है, जहाँ पर व्यक्ति अपने सारे वित्तीय निर्णयों को ट्रस्ट से जुड़े लोगों को साथ में रखकर देखरेख की जाती है। आगे रिया कहती है कि मान लीजिए हम सब लोग दस रुपये इस ट्रस्ट को दे रहे हैं, उससे एक एफडी बनाना चाहते हैं या म्यूचुअल फंड खरीदना चाहते हैं, तो क्या ट्रस्टी ऐसा कर सकते हैं? ट्रस्टी तय करेंगे कि बेहतर क्या होगा, तो दूसरी आवाज़ आती है कि हम ट्रस्टी ही डिसाइड करेगा कि किसमें बेहतर रिटर्न मिलेगा, जोखिम कम है या आसान भी हो सकता है और पेचीदा भी। तो एक ट्रस्ट बनाने की प्लानिंग कर रही थी रिया, पूरा ट्रस्ट बना करके उसका ट्रस्टी बनने की प्लानिंग थी, तो क्या ये मटेरियलाइज नहीं हो पाया? बड़ा सवाल। क्या आपने ये ट्रस्ट, ये पूरा ऑडियो सुना है? सुनिए और ज़रूर बताइए। बात करते हैं इस बारे में अगले वीडियो में। फ़िलहाल अभी के लिए सिर्फ इतना।